हाँ तो भाई आज की इस वीडियो में हमने सेलेक्ट किया है samsung के एक न्यू अपकमिंग स्मार्टफोन को, और ये जो फोन है ना samsung के एम सीरीज का रहेगा और एम सीरीज वाला फोन आपको पता होगा कि काफी अच्छा ही रहता है। तो ये है samsung M thirty five और ये अभी अपकमिंग में है। इसका जो नया फोन आया था samsung M thirty four, उसी का रिब्रांड है और रिब्रांड है या फिर भाई सक्सेसर कह सकते हो और उसी का बड़ा भाई भी कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो यहाँ पर। और इसमें जो Features आ रहे हैं ना वो काफी अच्छे हैं, पर कुछ कुछ कमियां आपको देखने को मिलेगा इस वाले फोन में, क्योंकि इसमें जो Price है ना वो काफी तगड़ा Price है, काफी ज्यादा Price आ रहा है। और इस Price में और इस Features के साथ में अगर देखोगे ना तो काफी अलग अलग ब्रांड के काफी सारे फोन आए हुए हैं। तो मेरे हिसाब से अगर वीडियो के अंत तक बने रहोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस फोन को हमें परचेस करना चाहिए इतने Price में या फिर किसी अलग ब्रांड के फोन को परचेस करना चाहिए। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं ज्यादा समय ना लेते हुए। तो सबसे पहले बात करते हैं एम थर्टी फाइव के डिजाइन से। तो डिजाइन मेरे हिसाब से भाई आपको पता होगा कि samsung जितने भी फोन निकालता है ना वो सारे एक ही डिजाइन में रहता है, चाहे एस ट्वेंटी फोर हो गया या फिर एम थर्टी फाइव को ये वाला फोन ले लो, बिल्कुल सेम डिजाइन रहता है और डिजाइन मुझे काफी अच्छा लगता है samsung का। तो यहाँ पर आपको शाइनिंग वाला जो बैक पैनल देखने को मिलता है ना, इसकी वजह से फोन का जो लुक रहता है ना काफी ज्यादा अच्छा लगता है। डिस्प्ले आपको पंच होल देखने को मिलेगा, वो भी फ्लैट में है और पैनल भी फ्लैट में है, तो स्मार्टफोन थोड़ा सा मोटा रहेगा, यानी कि आपको देखने में हाथ में पकड़ने में भी अच्छा लगेगा। तो डिजाइन के बारे में कुछ नहीं कह सकता हूं, आप अपने हिसाब से देख लेना, डिजाइन आपको अच्छा लगे तो परचेस कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं डिजाइन के बाद में डिस्प्ले कैसा इसमें लगाया गया। तो सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, one twenty hertz refresh rate दिया गया है, टेन बिट का सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पर एक हजार निट्स ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। ब्राइटनेस थोड़ा सा कम दिया गया है, इससे अच्छा ब्राइटनेस हो सकता था, यानी कि सोलह सौ या फिर दो हजार का निट्स ब्राइटनेस लगाना चाहिए था। तो वैसे डिस्प्ले हमेशा से samsung का अच्छा ही रहा है। आगे देख लेते हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर कैसा दिया गया है, इसमें गेमिंग कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं भाई। तो samsung का जो अपना खुद का प्रोसेसर है ना, उस वो वाला प्रोसेसर इसमें ऐड कर दिया है, इसकी वजह से ये फोन मेरे हिसाब से मार्केट में उतना नहीं चलने वाला है। तो इसमें आपको Exynos तेरह अस्सी का देखने को मिलेगा, यानी कि Exynos तेरह अस्सी जो है ना प्रोसेसर ठीक है, पर पंद्रह हजार तक के बजट वाले फोन में ये ठीक रहेगा। और यहाँ पर पाँच पॉइंट छह लाख का एंटुटू स्कोर दे रहा है, तो गेमर के लिए उतना कुछ खास ये फोन नहीं होने वाला है। आगे बात कर देते हैं इसके स्टोरेज के बारे में। तो यहाँ पर आपको आठ जीबी और एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलेगा। एंड्रॉइड फोर्टीन के साथ में you I six point one का वर्जन मिलेगा। और आपको पता है कि samsung जो है टाइम बाय टाइम आपको अपडेट भी देता रहता है, तो ये मैं मुझे काफी अच्छा लगा। हो सकता है कि ये जो फोन है ना फिफ्टीन तक का जाए इसका अपडेट। और अभी Price आगे बताएंगे कि भाई इतने Price में जो Features आया है, इस Features के हिसाब में इतना हमें बजट लगाना चाहिए या फिर नहीं। आगे देख लेते हैं कैमरा कैसा लगाया गया है। तो कैमरा आपको ट्रिपल रियर बैक पैनल में देखने को मिलेगा। मेन कैमरा पचास मेगापिक्सल का है और सेल्फी कैमरा आपको मिलेगा सोलह मेगापिक्सल का, जिससे आप फोर के तीस एफ पी एस पर वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। और samsung का जो फोन होता है ना, कैमरा में भी काफी अच्छा परफॉर्मेंस निकाल के देता है। तो यहाँ पर मुझे जहां तक पता है कि भाई इसका थोड़ा सा ना जो प्रोसेसर है उसमें कमी कर देगी, इसकी वजह से मुझे लग रहा है कि क्लियरिटी उतना अच्छा नहीं निकाल पाएगा। तो आप बताना कि कैमरा कैसा हो सकता है इस फोन का। आगे देखेंगे अगर इस वाले फोन के बैटरी बैकअप और चार्जर, तो भाई यहाँ पर इन्होंने काफी अच्छा काम किया है। छह हजार एम एच बैटरी दिया है और पैंतालीस वाट का एक चार्जर दिया है। पैंतालीस वाट का नहीं, अड़सठ वाट का चार्जर होना चाहिए। छह हजार एम एच बैटरी को चार्ज करने के लिए ना अड़सठ वाट का चार्जर होना ही चाहिए, क्योंकि इतने ज्यादा बैटरी को चार्ज करने के लिए पैंतालीस वाट का चार्जर है। तो भाई यहाँ पर हो सकता है कि बॉक्स के अंदर चार्जर मिले या फिर ना मिले, ये तो अभी कंफर्म नहीं है। हो सकता है मिल जाए, क्योंकि जो बजट है उस बजट में जो samsung है अपने स्मार्टफोन में चार्जर भी देता है। और यहाँ पर स्टूडियो का आपको स्पीकर देखने को मिलेगा, जिससे कि साउंड की क्वालिटी भी आपको अच्छी सुनाई देगी, यानी कि मजा आएगा। आप स्मार्टफोन का सॉन्ग हो गया कुछ भी सुनोगे तो आपको काफी क्लियरिटी में सुनाई देगा साउंड। और यहाँ पर अगर यूनिक Features की बात किया जाए ना भाई, तो टाइप सी पिन देखने को मिलेगा और यहाँ पर स्टोरी का स्पीकर देखने को मिलेगा और माइक्रोफोन भी दिया गया है, हेडफोन जैक देखने को मिलेगा, यानी कि जो और भी सेंसर होते हैं ना वो सारे इसमें देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं भाई इसके लॉन्चिंग डेट की, तो मैं आपको बता दूं कि ये ना जुलाई के फर्स्ट वीक या फिर जुलाई के सेकंड वीक में देखने को मिल जाएगा ये वाला फोन। और अगर Price की बात रही जहां तक ना, तो ये पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार के बीच में हो सकता है कि आ जाए। अगर तीस हज़ार के ऊपर इसका Price हो जाता है ना, तो आप दूसरे फोन को देख लेना इस वाले फोन को छोड़कर। क्यों भाई, इस Price में ये फोन मेरे हिसाब से उतना अच्छा नहीं होने वाला है, क्योंकि Price के साथ में हमें Features और स्मार्टफोन के प्रोसेसर और डिस्प्ले भी देखना रहता है। तो पैंतीस हजार या फिर तीस हजार या फिर पच्चीस हजार के बीच में काफी अलग अलग ब्रांड ने कर्व डिस्प्ले और यहाँ पर छह हजार में बैटरी और अच्छा प्रोसेसर दिया है। तो अगर आप एक samsung यूजर्स होगे तो आपको भाई samsung वाला ये फोन ले सकते हो, कोई भी उतना भी खराब नहीं है कि आप परचेस नहीं कर सकते हो। मेरे हिसाब से मुझे अगर परचेस करना रहेगा ये फोन तो मैं इसे बिल्कुल भी नहीं परचेस करूंगा, कोई दूसरा ब्रांड कर लूंगा, क्योंकि मुझे इस बजट में बहुत कम इसमें Features लगा है। तो आपका राय क्या है इस फोन से रिलेटेड, कमेंट में एक बार जरूर बताना। चलिए फिर मिलते हैं ऐसे एक नए वीडियो के साथ अगले दिन।